कि अब देख रहे हैं जो साइकल से लोग जा रहे हैं अधर से जो जो साइकल से आ रहे हैं यह आप देखेंगे नीचे पोल डाउन है यानि कि नियमा तह जो है रेलवे जो नियमा वली है उसके अनुसार अगर पोल डाउन हो जाता है तो इसके नीचे से या उपर से कोई भी आने-जाने का यह देखो आप गाड़ी आ गई है अगर यहां कि अभी भी कोई गुजर रहा हो था यहां पर बहुत बड़ा हासा हो सकता था बाइद वे माल लिजे को एक्सिजेंट हो जाए किसी को चक्कर आ जाए पीच पट्री के उपर यह और दोनों तरफ गेट बंद है बाइए नमस्कार मैं हूं सुवित्य और आप देख रहे हैं जन हूंकार न्यूज भी सुका सरसेश न्यूज चैनल और आज हम पस्थित हैं अटवा कुर्षट की रेलवे क्रासिंग के पास में यहां पर यह देखेंगे कितने लोग जो हैं जो रेलवे के नियमों का पालन करते हैं अ cilantro में अभी आप देख रहें जो साइकल से लोग जा रहे हैं अधर उस से होजो साइकल से आ रहे हैं यह आप देखेंगे नीचे पॉल डाउन है यानि कि नियमात तह जो है रेलवे जो नियमा व ली है उसकी आनुसार अगर पॉल्ड हो जाता है तो इसके नीचे से या उपर से कोई भी आने जाने का माध्यम नहीं रखा जाता है नेवावली ये कहती हलां कि वो सर एक समझदार थे जो साइकल से आ रहे थे उन्होंने इसका नियम का पालन किया है फिलाल वो वापस हो गए हैं लेकिन ये दो साइकल वाले चले गए लेकिन जुम्मे दोस्त देते हैं सरकारी कर्मचानी यहां का गार्ड है गार्ड ने अभी तलक किसी भी बेक्ति को एक बार भी आगार नहीं किया हमारे पोल है नीचे डाउन कर दिया जाता है इसका मतलब क्या है आप से जानना चाहते हैं अगर यह गाड़ी जैसे यह भीया है देको निकाल रहे हैं बिना नंबर प्लेट की गाड़ी है अब बोल रहें बड़ा एक्टीट भी एनको राहूल नाम बता रहे हैं जो भी करना है कर लिजे यह हैं अमारे इंडिया का कल्चर यह जो पोल है रेल्वे क्रासिंग है यह नीचे डाउन क्यों की जाती है इसलिए कि जो बच् अभी देखो यह गाड़ी आ चुकी है यह देखो आप गाड़ी आ गई है अगर यहां से अभी भी कोई गुजर रहा होता तो यहां पर बहुत बड़ा हासा हो सकता था बाइद मालीजे को एक्सिटेंट हो जाए किसी को चकतर आ जाए पीच पटरी के उपर और दोनों बचे तो गटना से बचा जा सके हमारा कहने मतलब सीधा साधा यह है कि आप यहां के गाड़्ड है को मानता है आप दुबारा फिर आए फिर वीडियो बनाए देखो मैं इससे पहले एक दिन आप नहीं आप नहीं देखने आप भी मना करें और कोई माने हम दिन में भी रहत हैं यहां पर आपको पता है कि मैं पत्रकार हूं हमने आप से कहा कि मैं कवरेज करने आया हूं उसके बावजूद भी आपने यहां पर जितने भी लोग आते जाते से आपने किसी को मना नहीं किया यहां पर मोर बहुत है गाड़ी नजर नहीं आती आप आने जाने वालों को तो आप एक पर हमाई समय आउकत करवा सकते हैं यह नीचे से नहीं निकलना है अगर को इसी गलती करता है उसका वीडियो बनाईए तुरंत लिखित लिए उसका नोट कीजिए आदमी तो अंजान है यह जाने आदमी अंजान है जाने उसके आपकी आपकी रिस्पोंसविलिट है आप जुम्हेदार है जाते हैं वह जाने तब मुझे तो बोल सकते हैं ना इस बाइदे मालीजी अगर कोई गाड़ी है नीचे भी आग लग जाए नीचे गिर जाया दुर्गटना हो जाए इसकी जुम्हेदारी किसकी होगी मुझे लगिया नहीं किया हुआ है दुदू मैं कवरीज करने आया हूं इसके बावजूद आपने मना नहीं क्या लड़ाएं लड़ाहिं ल необход मूसा तो गखते हो लेकर हैं आपने आपकी पिर रवाई क्या बनतीत कम से मेरे सामने तो आप लोगों को मना कर सकते थे मैं भी तो देखता कि कि बाना करने से आपसे नहीं मानते हैं और नहीं मानते हैं उनका डाटर नोट की अपने सीने लोगों को अवगत करवाई है यह जुम्यदारी किसकी है लडाई वाली बात नहीं आपकी रिस्पॉंसबिल्टी आपकी ड्यूटी है बाइद वे मान लीजिए भी गाली यहां पे बिस्फोट कर जा फिर या कोई बैक्ति च जाने तो नहीं हम यहां तो सलिए है यहीं तो मैं कह रहा हूं आपकी रिप्लिटी क्या है अधमी तो इसे निकलता है जब उसे पता नहीं वह एंजान है तो यह आप जानकार हैं आपको सरकार पैसा देरी इस बात का कि आफ द्रगटना को रोंकि आप तो गेट बंद करवा कि आपके पास में पुलिस चोकी है आपके साथ कोई बत्मीजी नहीं कर सकता अगर कोई अपरती है आप से तो आप कुना सुचना कीजिए यहां पे तोई बार खौजी से भेट हुए यहां पे उन्हें मारने सोते ही आ रहे हैं यहां पे गार्ड साब की जूटी क्या यह पोल क्यों इधर आप देखिए थोड़ा इधर देखिए पास में आप देखिए जो रेलेवे की क्रासिंग का पोल है इसे डाउन क्यों किया ज होता है कोई आदमेबचा यह बंद इसलिए होता है कि कोई गाड़ी इधर से क्रास ना करें कोई ब्रके ने करें इसी लिए तो बंद किया जाता है और गाड की रिस्पोंसमीज्टी क्या होती अकर कोई निकलता है उसको मना करे राइट अगर कोई ब्यर्प्र से डाटा नोट करें गाड़ी नंबर नोट कर लिए आप पेन रखिए गाड़ी नंबर नोट कीजिए उसका अपने सीनियर को अउगत कराईए वहां से चालान कटके आएगा उसका तब इसकी एकल ठीकाने आ जाएगे उसको पता लगे का वहां से आप लिखित देंगे कि इसने यहां पे रेलवे सामने भी किसी व्यक्ति को मना नहीं कि अप गारी देखिए गारी आप निगाहों से देखते हैं आप जबाहां से नहीं तो ने आप किसी दिन आऊंगा और फिर से आपका यही निर्ष्ण करूंगा अगर आप अपनी डिवोटी का इमांदारी से निरौहन करेंगे तो फिर तो नहीं है कोई आपको प्रताडित कर रहे हैं कोई नाराजगी तो नहीं है ना इस तीक यह गाड़ साब नाम क्या भी आपका राम प्रकाश सनाफ आप गाड़ी हैं जैजीन यसन क्या पोस्ट क्या आए गाट मैं ठीक है धन्यवाद